So hello and welcome. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास टेंथ का साइंस का लाइफ प्रोसेसेस का नेक्स्ट पार्ट। तो जैसा कि इसके पहले वाले वीडियो में हमने क्या किया था, हमारा जो हार्ट है वो किस तरीके से वर्किंग करता है इसके बारे में हमने देख लिया था कि हार्ट की वर्किंग कैसी होती है, किस तरीके से ब्लड फ्लो होता है, हार्ट में कितने पार्ट्स होते हैं, ये सारी की सारी चीजें जो है हमने वहां पर डिस्कशन जो है कर ली थी। अब उसी का आगे हम लोग देखते हैं। देखो the circuit that we see in figure 5B, ये देखो आपको यहाँ पर एक सर्किट दिया होगा, कहाँ पे, 5B में, ये देखो ऊपर वाले में ये, ठीक है, जिसको मैंने आपको समझाया था। ये जो पूरा सर्किट है ये एक्चुअल में आपके ब्लड फ्लो को पूरे बॉडी में जो है उसको होता है वो समझाता है। Actually represent two pathway that differ functionally, मतलब यहाँ पर ये जो पिक्चर है ये दो पाथवे को जो है समझाता है। दो पाथवे मतलब कौन कौन से दो पाथवे? एक पाथवे होता है जिसमें क्या होता है, देखो this is one pathway, deoxygenated blood from heart is oxygenated via lungs and return to it. एक पाथ वो होता है जिसमें क्या होता है, जब हार्ट में क्या होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आती है तो वो ऑक्सीजनेटेड होने कहाँ जाती है, मैंने आपको बताया था लंग्स में जाती है, और लंग्स से जो है वापस जो है पल्मोनरीज के थ्रू क्या होती है, एंटर करती है। एक पाथ ये हो गया। दूसरा path, while in the other oxygenated blood is deoxygenated via all the parts of the body and return to the heart. दो, दो पाथवे होता है, और ये जो दो पाथवे ये ह्यूमन बींग्स में ही पॉसिबल है। जो चार चैम्बर है ना, चार चैम्बर ह्यूमन बींग्स में ही होता है। जैसे फिश वगैरह जो होता है ना, फिश का भी हार्ट होता है तो उसमें फोर चैम्बर्स नहीं होते हैं। तो हमारा हार्ट जो है बेसिकली दो पाथ में काम करता है। पहला पाथ क्या होता है, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो हार्ट में आती है वो यहाँ पर मैं लिख देता हूं DO2 करके, मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो हार्ट में होती है ये लंग्स में जाती है पहली बार तो, ठीक है। लंग्स में क्या होने जाती है, ये ऑक्सीजनेटेड होने जाती है, फिर ये वापिस आ जाती है, ठीक है। एक पाथ ये हो गया। दूसरा पाथ क्या होता है, दूसरा पाथ ये होता है जब हार्ट में प्योर ऑक्सीजन आ जाता है तो वो कहाँ जाती है, all parts of the body, body के दूसरे पार्ट्स में जो है क्या होती है, जाती है। क्या करने के लिए, न्यूट्रिशन वगैरह सबको सप्लाई करने के लिए। तो ये दो तरीके से काम करता है। The two pathway are shown in figure six. देखो इसी में आपको double circulation of the blood through the heart ये बोलते हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि double circulation of the blood जो होता है वो किन में होता है, तो याद रखना ह्यूमन बींग्स में होता है।
We can trace this path from the heart as the left ventricle contract, oxygenated blood flows out into the lungs artery called the aorta that divides into the several arteries carrying blood to the tissue. देखो, यहाँ पर क्या बोल रहा है कि ये जब लेफ़्ट वेंट्रिकल्स लेफ़्ट वेंट्रिकल्स मतलब ये वाला, जब ये लेफ़्ट वेंट्रिकल्स क्या होता है कॉन्ट्रैक्ट होता है तो कॉन्ट्रैक्ट होगा तो दबेगा दबेगा तो वहाँ पे जो ब्लड भरा हुआ वो क्या होगा, बाहर निकलेगा। तो जब लेफ़्ट वेंट्रिकल्स में कॉन्ट्रैक्शन होता है तो ये ब्लड जो होता है यहाँ से इस तरीके से बाहर निकलता है और ऑर्टास के थ्रू क्या होता है, पूरे बॉडी में जो है ये फ्लो होता है। उसके बाद देखो Capillaries thereafter carry blood to the cells and they carry deoxygenated blood back to the veins that collectively carry back blood to the right auricles of the heart. इसके बाद क्या होता है, जैसे यहाँ से प्योर ऑक्सीजन गया, पूरे बॉडी पार्ट्स में गया, जहाँ जहाँ पर उसको पहुँचना था पहुँच गया। फिर यहाँ पर क्या होता है, बहुत सारे आपके नर्व सिस्टम होते हैं, सेल्स होते हैं। सेल्स मतलब छोटे छोटे कैपिलरी टाइप से मतलब पाइप होते हैं, जो कि आपके पूरे बॉडी में क्या होते हैं, फैले हुए होते हैं। फिर ये ऑक्सीजन जब पूरे ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होते हैं पूरे बॉडी में जाते हैं, सबको जितना ऑक्सीजन देना होता है दे देते हैं। फिर वहाँ से जब डीऑक्सीजनेटेड होते हैं ना, तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट तक वापस लाने का काम कौन करता है, आपके वेन्स जो है करते हैं। और यहाँ तक तो देखो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया, इसके बाद इसके आगे क्या होगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा, जो कि वेन्स लेकर आएगा हार्ट में, और हार्ट के कौन से पोर्शन पर लेकर आएगा, राइट ऑरिकल्स पर जो है लेकर आता है। सो लेफ़्ट वेंट्रिकल से प्योर ऑक्सीजनेटेड ब्लड निकलता है, पूरे बॉडी में जाता है, पूरे बॉडी में ऑर्टा के थ्रू जाने के बाद क्या होता है, वेन्स जो होते हैं वो डीऑक्सीजनेटेड हो चुके, क्या डीऑक्सीजनेटेड हो चुके ब्लड को राइट ऑरिकल्स तक पहुंचाते हैं। दिस इज़ वन पाथवे, ये है हमारा पहला pathway. The other starts with the contraction of the right ventricles as deoxygenated blood flows out through the pulmonary arteries to the lungs. दूसरा पार्ट जो होता है वो आपका स्टार्ट होता है राइट वेंट्रिकल से, क्योंकि देखो राइट ऑरिकल्स में तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ गया, फिर ये कहाँ चले जाएगा, राइट ऑरिकल राइट वेंट्रिकल्स में चले जाएगा। फिर जब राइट वेंट्रिकल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा तो यहाँ दबाव बढ़ेगा, तो प्रेशर बढ़ेगा, तो यहाँ से ब्लड निकल कर कहाँ जाएगा, लंग्स में जाएगा। और लंग्स में फिर ये क्या होगा, ऑक्सीजनेटेड हो जाएगा, क्योंकि लंग्स में हम लोग ब्रीदिंग के थ्रू ऑक्सीजन लेते हैं ना, तो ऑक्सीजन लंग्स में ही जाता है। तो इधर से ऑक्सीजन आता है, इधर से हमारे ऑक्सीजन जो हमारे नाक के थ्रू आता है, दोनों मिक्स होते हैं, प्योर होता है, फिर लेफ़्ट ऑरिकल्स में चले जाते हैं। जैसे लेफ़्ट ऑरिकल्स में गया, फिर ये नीचे जाएगा लेफ़्ट वेंट्रिकल्स में, लेफ़्ट वेंट्रिकल में फिर कॉन्ट्रैक्शन होगा, फिर ब्लड पूरे पार्ट्स में जाएगा, फिर पूरे पार्ट्स में जाने के बाद क्या होगा, वेन्स जो है इसको राइट ऑरिकल्स में लेकर आएगा, राइट ऑरिकल्स में आने के बाद ब्लड जो है राइट वेंट्रिकल्स में जाएगा, फिर राइट वेंट्रिकल्स में कॉन्ट्रैक्शन होगा, ये लंग्स में जाएगा, फिर इस तरीके से ये जो साइक्लिक प्रोसेस है ये चलते रहता है, ठीक है। और ऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड, ऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड, ये चीज जो है बार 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 जो है होती रहती है।
ठीक है? I hope आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। एक और बार मैं आपको समझाने के लिए थोड़ा सा रफली दो मिनट के अंदर मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ कि किस तरीके से दो पाथवे होता है। ठीक है? पहला पाथवे क्या होता है? देखो ध्यान से समझना। हमारा पहला पाथवे स्टार्ट होता है लेफ़्ट वेंट्रिकल्स में। लेफ़्ट वेंट्रिकल्स में प्योर ऑक्सीजन भरा हुआ रहता है। जब लेफ़्ट वेंट्रिकल्स में कॉन्ट्रैक्शन होता है तो यहाँ पर दबाव बढ़ता है। दबाव बढ़ने के कारण ऑक्सीजन जो है क्या होता है? इन पाइप्स के थ्रू जाता है। पूरे बॉडी में चला गया। पूरे बॉडी में जाने के बाद पूरे बॉडी से आगे का काम कौन देखता है? वेंस देखता है। जो वेंस होता है, वो क्या करता है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड को जो है, जो डीऑक्सीजनेटेड हो चुका है, उसको लेने का काम करता है लाकर कहाँ रख देता है? राइट ऑरिकल्स में रख देता है। राइट ऑरिकल्स में रखने के बाद ये कहाँ जाता है? राइट वेंट्रिकल्स में पहुँचता है ये जो ब्लड है इस, इसके थ्रू। अब राइट वेंट्रिकल्स में जो ब्लड है वो खराब ब्लड है, क्योंकि इसमें डीऑक्सीजनेटेड है। फिर अगला प्रोसेस क्या होगा? यहाँ पर जो राइट वेंट्रिकल्स है उनमें कॉन्ट्रैक्शन होगा और कॉन्ट्रैक्शन होकर यहाँ से ब्लड जो है जो डीऑक्सीजनेटेड है ये कहाँ जाएगी? लंग्स में जाएगी। फिर लंग्स में जाकर प्यूरिफाई हो जाएगी। प्यूरिफाई होने के बाद ये फिर से कहाँ आ जाएगी? लेफ़्ट ऑरिकल्स में आएगी। लेफ़्ट ऑरिकल्स के बाद फिर से लेफ़्ट वेंट्रिकल्स में जाएगी और ये प्रोसेस जो है कंटिन्यूअसली जो है चलती रहती है। इसको हम लोग बोलते हैं डबल सर्कुलेशन सिस्टम बोलते हैं। The contraction of the ventricles create a pressure that maintain blood flow in the arteries. जो जो आर्टरीज होते हैं, जो वेन्स होते हैं, उनमें जो ब्लड फ्लो होता है, उसको कौन मेंटेन करता है? वेंट्रिकल्स का जब कॉन्ट्रैक्शन होता है, वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक्सपांड होता है, तो जब जैसे जैसे आप लोग पिचकारी देखो ना, पिचकारी जैसे होली के टाइम खेलते हो, पिचकारी को पीछे से दबाते हो, तभी तो आगे से क्या होता है, पानी बाहर निकलता है। तो उसी तरीके से वेंट्रिकल्स में जब कॉन्ट्रैक्शन होता है, तो यही वेंट्रिकल्स में कॉन्ट्रैक्शन के कारण बॉडी में जो है ब्लड फ्लो क्या रहती है, मेंटेन रहती है। There is hardly any pressure in the veins. Veins जो होते हैं उनमें जो है ज़्यादा प्रेशर नहीं होता है, क्योंकि वेन्स का काम क्या होता है, जो डीऑक्सीजनेटेड जो ब्लड है उसको वापस लाने का होता है। We had studied that the walls in the veins arrest backflow of the blood. This along the contraction and the relaxation of the muscle around veins maintain the blood flow in them. Veins में सिमिलरली उसी तरीके से एक्सपांशन कॉन्ट्रैक्शन के कारण जो है मेंटेन रहता है, वही चीज़ बता रहे हो। The division in aorta is such that network form carries blood nearly at the same rate to the all parts of the body as it flows out of the heart. जैसे ही जो ब्लड होता है वो हमारे हार्ट से निकलता है, तो हार्ट से निकलने के बाद क्या होता है, देखो ये हार्ट से निकला तो यहाँ पर सबसे पहले हार्ट से जो निकलता है वो किसके थ्रू निकलता है, ऑर्टा से। इस ऑर्टा से जाने के लिए इसके आगे बहुत सारे इस तरीके से जो है क्या होते हैं, पाथ जो है बने होते हैं, जिससे अलग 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 पाथ तक जो है हाथ तक, पैर तक, ब्लड तक, मतलब जहाँ तक भी पहुँचना है, फिंगर्स तक, सब जगह तक यहाँ से ऑर्टा से जो है ब्लड जो है क्या होता है, एक ही स्पीड में ऑलमोस्ट एक ही टाइम पे पूरे बॉडी में क्या होता है, सब जगह तक जो है पहुँचता है। ऐसा नहीं है कि फिंगर्स तक पहले पहुंचेगा, पाँव नीचे है तो लेट तक पहुंचेगा, सर ज़्यादा ऊपर है तो दो घंटे बाद ब्लड पहुंचेगा, ऐसा नहीं है। चाहे सर में ब्लड का पहुँचना हो, चाहे पैर में पहुँचना हो, चाहे कहीं पर भी हो, ब्लड का जो पहुँचना होता है, भगवान ने हमारे बॉडी को ऐसा बनाया है कि हर जगह पर जो है सेम रेट से जो है ब्लड पहुँचता है। We call this a parallel system of flow as the arteries reach the organs simultaneously. हम लोग इसको क्या बोलते हैं? पैरेलल सिस्टम ऑफ़ फ्लो जो है इसको हम लोग बोलते हैं। A series arrangements of the arteries enhance resistance and the slow down the rate of flow as the blood passes from the one part to the another. एक तो सीरीज़ होता है जिसमें सब में पूरा पैरेलल सिस्टम में फ्लो होता है। कुछ ऐसे पार्ट्स होते हैं जहाँ पर जो ब्लड है वो जल्दी से नहीं पहुँच पाता है, क्योंकि उसको ब्लड को फ्लो होने से रोकने के लिए बहुत सारे रेजिस्टेंस लगे होते हैं, जिसके कारण से ब्लड की स्पीड थोड़ी सी कम हो जाती है। This facilitates the exchange of material between the blood and cell. और ये धीरे क्यों होती है? क्योंकि जब धीरे होगी, जैसे अब देखो, जैसे बस का एक एग्जांपल लेते हैं। अगर बस में मतलब बस में क्या है, मतलब कहीं पर कोई स्टॉपेज नहीं है और एकदम सुनसान रोड है, तो ब्लड क्या, बस क्या होता है, बहुत तेज़ी से भागता है, आप लोग देखे होंगे। लेकिन जब स्टेशन आता है, जब स्टॉपेज आता है, तो जहाँ पर उसको सवारी मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, वहाँ पर बस की स्पीड क्या होती है, स्लो होती है। तो उसी तरीके से ब्लड जो होता है वो भी वैसे ही काम करता है। जहाँ से उसको कुछ लेना देना नहीं है, जहाँ सुनसान है, खाली है, वहाँ पर बहुत स्पीड से फ्लो होगी। लेकिन जहाँ पर उसको कुछ न्यूट्रिशन लेना है, कुछ चीज़ें उसको मिलानी है, तो वहाँ पर क्या हो जाता है, स्लो हो जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने खाना खाया, हमारा खाना कहाँ गया, स्टमक में गया, स्टमक में गया, स्मॉल इंटेस्टाइन में गया, लार्ज इंटेस्टाइन में गया, सब जगह गया। तो वहाँ पर जो हमने खाना खाया उसके जो न्यूट्रिशन है वो तो वहीं पर है ना, कहाँ पे, स्टमक में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन में है। तो इस ब्लड का काम क्या है, वो ब्लड जाएगा कहाँ पर, आपके स्टमक में जाएगा, आपके लीवर में जाएगा। जैसे आपके, आपका खाना का जो न्यूट्रिशन है, मान लो प्रोटीन है, वो जो प्रोटीन है, मान लो मैं जस्ट फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ, ठीक है, ऐसा होता नहीं है। जो जो प्रोटीन है मान लो वो आपके स्टमक में स्टोर्ड है, अब वो प्रोटीन को आपके पूरे बॉडी पार्ट्स में भेजना है, तो ब्लड क्या होगा, जहाँ से कुछ लेना देना नहीं होगा वहाँ पर बहुत स्पीड से फ्लो होगा। लेकिन जैसे ही स्टमक के पास आपका ब्लड आएगा, उसको एक मैसेज मिलेगा कि ये जो स्टमक है यहाँ पर बहुत सारा प्रोटीन रखा हुआ है, इस प्रोटीन को उठा के पूरे बॉडी में क्या करना है, पहुंचाना है। तो उस समय ब्लड की जो स्पीड है वो क्या हो जाएगी, स्लो हो जाएगी। और फिर वहाँ से जो भी न्यूट्रिशन होगा, प्रोटीन होगा, कार्ब्स होगा, जो भी चीज होगी, उसको क्या करेगा, वहाँ से उठाएगा, फिर बाकी सब जगह तक जो है पहुंचाता है। तो समझ में आ गया, ब्लड की नॉर्मल जगह पर जो स्पीड होती है वो सेम होती है, बहुत फास्ट फ्लो होता है, और जहाँ पर उसको काम रहता है, जहाँ से न्यूट्रिशन वगैरह लेना होता है, वहाँ पर उसकी स्पीड क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है।
The flow of blood from intestine to liver and the heart is series pathway. यहाँ पर देखो, एक तो हो गया पैरेलल पाथवे जिसमें सब जगह एक साथ पहुँचता है, एक होता है सीरीज़ पाथवे जैसे स्टमक वगैरह हो गया, जहाँ पर ब्लड फ्लो होता है उसको सीरीज़ पाथवे बोलते हैं। तो जो हमारा ब्लड है ना, जो इंटेस्टाइन से जो है लीवर में जाता है, तो इंटेस्टाइन से लीवर और लीवर से जो हार्ट में जाता है, ये जो प्रोसेस है ना, देखो इंटेस्टाइन से कहाँ जाएगा, पहले लीवर में जाएगा, लीवर से कहाँ में जाएगा, हार्ट में जाएगा। तो ये जो फ्लो होने का जो पैटर्न है ना, ये पैरेलल पाथवे नहीं है, ये सीरीज़ पाथवे है, क्योंकि पैरेलल में तो सब जगह एक ही साथ पहुँचता है ब्लड, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, धीरे होता है। जैसे स्मॉल इंटेस्टाइन में बहुत धीरे धीरे फ्लो होगा, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन से ये कहाँ जाएगा, लीवर में जाएगा। क्यों लीवर में जाएगा, देखो, it is inevitable that there should be the nutrition in the blood flowing into the liver. Small intestine से जितना भी न्यूट्रिशन ब्लड को लेना था उसने ले लिया, फिर अगले स्टेप में वो कहाँ पहुँच जाएगा, लीवर में पहुंचेगा। लीवर में जब पहुंचेगा ब्लड तो उसमें बहुत सारे न्यूट्रिशन मिले हुए रहेंगे। There are such several nutrition in the higher level of which would be fatal for the body. अब जो हमारा ब्लड है वो इंटेस्टाइन गया, इंटेस्टाइन से उसको जितना भी न्यूट्रिशन लेना था उसने ले लिया, लेकिन जो हमने खाना खाया है उसमें क्या होता है, कई बार कुछ चीजें जो होती हैं वो ज्यादा अमाउंट में होती है। जैसे हम लोग किसी दिन ज्यादा मीठा खा लिए तो उसमें शुगर का लेवल जो है हमारे ब्लड में क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। तो ये तो हमारे बॉडी के लिए अच्छी बात नहीं है। तो अगर शुगर का लेवल ज्यादा हो गया है और ब्लड में शुगर ज्यादा है तो वो ब्लड कहाँ जाएगा, इंटेस्टाइन के बाद लीवर में जाएगा। तो लीवर क्या करता है, सबको मेंटेन करके रखता है। मतलब ब्लड में जितना प्रोटीन होना चाहिए, जितना शुगर होना चाहिए, जितना ग्लूकोज होना चाहिए, जितना जो भी अमाउंट होना चाहिए फिक्स्ड, जो कि हमारे बॉडी के लिए सही है, उतना को ही जाने देता है, बाकी सबको रोक के रख लेता है। तो जैसे किसी दिन आपने क्या किया, बहुत ज्यादा शुगर खा लिया, तो ब्लड, अब इंटेस्टाइन में तो शुगर है ही, इस इंटेस्टाइन में जो शुगर है इसको ब्लड लेकर पहुँचा कहाँ पे, ये जो ब्लड है ना इसमें बहुत सारा शुगर है अभी, ठीक है, ये पहुँच गया कहाँ पर, लीवर में। लीवर देखता है कि अरे यार ये तो ब्लड में बहुत सारा शुगर है, तो वो क्या करेगा, जितना जरूरत होगा ब्लड में शुगर का उतना को ही आगे जाने देगा और बाकी एक्स्ट्रा जो शुगर होगा उसको क्या करेगा, ये रोक लेगा। उसी तरीके से फैट को भी होता है, कई बार हम लोग घी वगैरह ज्यादा वगैरह खा लेते हैं जिसमें बहुत सारा फैट होता है, तो फैट चीज को खाने से क्या होता है, फैट हमारे बॉडी में ज्यादा हो जाता है, ब्लड में ज्यादा हो जाता है, तो उसको भी रोकने का काम कौन करता है, लीवर। तो शुगर ज्यादा हो गया, फैट ज्यादा हो गया, इन सबको रिमूव करने का, रोकने का काम जो एक्सेस अमाउंट में होता है उसको कौन करता है, लीवर करता है। अब किसी दिन मान लो क्या हुआ कि शुगर का अमाउंट जो है हमने किसी दिन फास्ट रखा, हमने कुछ खाया नहीं, तो हमारे बॉडी में शुगर का अमाउंट कम हो जाएगा या सॉल्ट का अमाउंट कम हो जाएगा। लेकिन ये भी चीज खतरनाक है, हमारे बॉडी में किसी चीज का ज्यादा हो जाना भी खतरनाक है, कम होना भी खतरनाक है। तो एक्सेस हुआ तो लीवर ने इसको स्टोर करके रख लिया, अब किसी दिन मान लो कम हो गया तो क्या करेगा, जो पहले दिन का जो एक्सेस अमाउंट है उसको मिलाकर भेज देगा और पूरा का पूरा जितना चाहिए पूरे बॉडी को मिलते रहेगा। इसीलिए लीवर का जो फंक्शन है ये बहुत ज्यादा क्या होता है, इंपॉर्टेंट है।
इसके अलावा जो लीवर है ना, several toxic substance are also either removed or the changed into the non toxic substance in the liver. Liver एक तो हमारे बॉडी में ब्लड में जितनी चीजें चाहिए न्यूट्रिशन उसको मेंटेन करके रखने का काम करता है, और दूसरा एक और इंपॉर्टेंट काम करके रखता है, जैसे हमारे बॉडी में क्या होता है बहुत सारी टॉक्सिक चीजें होती हैं, जैसे कई बार ड्रिंक्स कर लेते हैं लोग, या कई बार ज्यादा आइसक्रीम या कोई ऐसा चीज खा ली जिसमें टॉक्सिक सब्सटेंस ज्यादा है, तो उसको डिटॉक्सीफाई करने का काम भी कौन करता है, लीवर जो है करता है। सो लीवर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Most of this function occur between the cells of the liver and blood. और most of the body part का जो आपका फंक्शन जो होता है मेंटेन करने का, वो लीवर के थ्रू जो है होता है, ठीक है। अब थोड़ा सा हम लोग देखते हैं role of blood in transport. जो ब्लड होता है ये ट्रांसपोर्टेशन के फ्लो तो होता है पूरे बॉडी में, लेकिन इस ब्लड में होता क्या है जो इतना इंपॉर्टेंट है। जैसे बोलते हैं ना कई बार खून की कमी हो गई, जैसे किसी का एक्सीडेंट्स हो गया, कुछ हो गया तो ब्लड चाहिए, तो ऐसा क्यों होता है? देखो, Our knowledge of the blood and in the and its constituent is nearly 400 year old. Blood के बारे में जो हमको जानकारी जो मिली है, जो जानकारी जो हमने जानना स्टार्ट किया है, वो ज्यादा नहीं कि ऐसा नहीं कि हम लोगों को हजारों साल पहले से नॉलेज था, ये रफली 400 साल पहले का हमारा नॉलेज है ब्लड के बारे में। After the discovery of cell, जब सेल की डिस्कवरी हुई सेवनटीन सेंचुरी में। एन ऑब्जर्वेशन, अच्छा एक मेरा क्वेश्चन है आपसे, किसने सेल की डिस्कवरी की थी, आपको यह बतानी है। हु डिस्कवर द सेल्स, आपको कमेंट करके बताना है। An observation of blood showed that it was not just a watery fluid, but it contained several type of cell as well. उस समय देखा गया कि ब्लड में जो है सिर्फ और सिर्फ पानी जैसा फ्लूइड नहीं होता है, इसके अलावा उसमें और भी बहुत सारी चीजें होती हैं। Blood was thus said to be the composed of the two major component. और कहा गया कि जो ब्लड होता है वो बेसिकली दो चीजों से मिलकर बना हुआ होता है। पहला, a fluid part that was called as plasma, एक जो लिक्विड पार्ट होता है, जो फ्लूइड पार्ट होता है उसको प्लाज्मा बोलते हैं। Certain structures found in the plasma that were called as blood cell. इसके अलावा एक और होता है प्लाज्मा के अलावा जो कि अलग-अलग स्ट्रक्चर का बना हुआ होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं ब्लड सेल। तो जो ब्लड होता है उसमें दो पार्ट होते हैं, प्लाज्मा पार्ट होता है और ब्लड सेल वाला पार्ट जो है होता है। Blood cell were later categorized as a red blood cell, white blood cell and the platelets. बाद में जाकर हमको ये पता चला कि जो ब्लड सेल होते हैं ये भी तीन टाइप के होते हैं, जिसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं आरबीसी, मतलब रेड ब्लड कार्पोसल्स, उसके बाद जो है व्हाइट ब्लड कार्पोसल्स या व्हाइट ब्लड सेल्स बोलते हैं, और प्लेटलेट्स होता है, ठीक है। These, uh, the red, red blood cells were found in be non-nucleated disc shaped structure. ये देखो इस तरीके का डिस्क जैसा शेप का होता है, जैसे चक्का होता है ना, किसी भी चीज का जो गोल चक्का होता है उसी के जैसे ये दिखता है। Having an iron rich protein compound called the hemoglobin. और रेड ब्लड सेल में जो होता है इसमें क्या चीज पाया जाता है, हीमोग्लोबिन पाया जाता है। और इसी हीमोग्लोबिन के पाए जाने के कारण हमारे ब्लड का जो कलर होता है वो क्या होता है, रेड होता है। This is an pigment that redundant the cell red, इसी कारण से रेड होता है।
Oxygen binds with the iron of the hemoglobin and the nearly 70 97% oxygen in our body is carried in this way. हमारे बॉडी में जो ब्लड में जो ऑक्सीजन होता है वो मोस्टली जो 97 परसेंट जो ऑक्सीजन है वो किसके साथ मिला हुआ रहता है? रेड ब्लड सेल्स के साथ मिला हुआ रहता है। Oxygen flows from blood to cell where it is the concentrated in less and the carbon dioxide reaches the blood from this cell. इसी सेल से क्या होता है? ऑक्सीजन अदर पार्ट तक सप्लाई होता है। CO2 बॉडी के अदर पार्ट से लेने का काम, रिटर्न करने का काम भी यही करता है। The white blood cells lack colour and the are of the different shapes and the size. जो व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के होते हैं। Our body is protected from the several infection and the disease due to this cell. तो डब्ल्यूबीसी का काम क्या है? डब्ल्यूबीसी का काम होता है जो हमको मौसम चेंज होने के कारण थोड़ी बहुत सर्दी खांसी जुकाम जो होती है जो एक दो दिन बाद ठीक हो जाती है, इन्फेक्शन वगैरह को रोकने का काम डब्ल्यूबीसी जो है करता है। A clot is formed in the area of the cut and injury by the mainly another group of cell called the platelets. और प्लेटलेट्स का फ़ंक्शन क्या होता है? जब गलती से हमारा हाथ या पैर कट जाता है तो कुछ देर तक ब्लड फ्लो होता है, कुछ देर बाद ब्लड फ्लो होना क्या होता है? बंद हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? रीजन है प्लेटलेट्स के कारण। जो प्लेटलेट्स जो होता है वो क्या करता है? ब्लड के क्लोटिंग करने का चाम मतलब काम करता है, मतलब थक्का जमाने का, मतलब फ्लो होने नहीं देता, रोकने का काम बेसिकली ये करता है, आप ये समझ सकते हो। These are the several other substances in the blood that have different function. For example, group of substance circulating in blood dissolve unnecessary clots, glucose. इसके अलावा ब्लड के कुछ और भी काम होते हैं, जैसे अगर आपके बॉडी पार्ट्स में कहीं पर अगर अननेसेसरी कहीं पर ब्लड का जमाव हो गया है तो उसको क्या करते हैं, सही करने का काम करते हैं। Glucose, calcium, potassium, hormones, enzymes, urea, salt among several other components of the blood, इसको भी फ्लो कराने का काम करता है। The level of several components of the blood are indicators of our health and can be tested. इसलिए डॉक्टर ये सब कहाँ मिले हुए होते हैं? सब ब्लड में मिले हुए होते हैं। इसलिए जब आपको शुगर का चेक कराना हो, बीपी का चेक कराना, कोई बहुत सारी जब बीमारियों को चेक कराना होता है तो डॉक्टर आपको क्या बोलता है कि जाओ भाई खून चेक करा के आओ। खून चेक करा के आने से क्या चीज पता चलती है? बहुत सारी चीजें पता चलती है कि आपके खून में कितना ग्लूकोज है, कितना कैल्शियम है, कितना पोटेशियम है, कितना हार्मोन्स है, कितना एंजाइम्स है। ये सब चीजें हमको ब्लड से पता चलती है। इसीलिए डॉक्टर सजेस्ट करता है कि आप ब्लड चेक कराओ करके, ठीक है। सो, इस वीडियो में हम लोग यहीं तक देखते हैं। अगले वीडियो में फिर हम लोग अगले टॉपिक से स्टार्ट करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अच्छे से प्रैक्टिस करते रहो। Bye bye.